मेलबर्न में थमाई पाकिस्तान को करारी हार। अब बारी Sydney में नीदरलैंड्स का सूपड़ा साफ करने की है, जिसके लिए रोहित ब्रिगेड पहुंच चुकी है Sydney cricket ground. Team India के खिलाड़ियों ने शुरू कर दी है खतरनाक प्रैक्टिस, जहां टीम के कप्तान रोहित शर्मा से लेकर विराट कोहली, ऋषभ पंत, यूजी चहल और तमाम सितारों ने अभ्यास में मचाया तहलका और मुकाबले से पहले कर दिया है विरोधियों को सावधान। तो आखिर किस तरीके से दूसरे मुकाबले के लिए टीम इंडिया की चल रही है तैयारी, जानने के लिए देखिए हमारा ये खास report. ICC T twenty world cup 2022 में टीम इंडिया का सफर शानदार नोट पर शुरू हुआ है, जहां पाकिस्तान के खिलाफ एक महामुकाबले में टीम इंडिया ने आखिरी गेंद पर एक रोमांचक जीत हासिल कर 2021 में मिले वर्ल्ड कप की हार का बदला सूद समेत वसूल लिया और मेलबर्न जीत के साथ ही सेमीफाइनल में टीम इंडिया के पहुंचने का रास्ता आसान हो गया है, जहां भारत को अपना अगला मुकाबला 27 अक्टूबर को नीदरलैंड के खिलाफ Sydney क्रिकेट ग्राउंड पर खेलना है और अपने अगले चुनौती के लिए टीम इंडिया भी कोई कमी नहीं छोड़ना चाहती है। टीम भले ही सामने नीदरलैंड की हो, लेकिन टीम इंडिया इस टूर्नामेंट में किसी को हल्के में नहीं लेना चाहती है। इसी वजह से बिना देर किए टीम इंडिया मेलबर्न से Sydney पहुंची और पहले प्रैक्टिस सेशन में हिस्सा लिया। हालांकि गुरुवार को टीम का ऑप्शनल प्रैक्टिस सेशन था, लेकिन बावजूद इसके कप्तान रोहित शर्मा, विराट कोहली, युजवेंद्र चहल, ऋषभ पंत, दिनेश कार्तिक, अश्विन सरीखे नाम प्रैक्टिस सेशन में वहां मौजूद रहे। वहीं सूर्या, हार्दिक, मोहम्मद शमी और बाकी गेंदबाजों ने इस प्रैक्टिस सेशन से ब्रेक लिया, जहां इस ऑप्शनल प्रैक्टिस सेशन में कोहली, रोहित और पंत काफी खतरनाक अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए नजर आ रहे थे। एक से बढ़कर एक शॉट्स इनके बल्ले से निकले और नेट्स में भी सभी खिलाड़ियों का इंटेंसिटी देखने लायक था। इसके अलावा दिनेश कार्तिक ने भी नेट्स में काफी समय बिताया और कुछ ऐसे स्ट्रोक लगाए जिस पर विराट कोहली ने भी उनकी सराहना की। उधर अश्विन ने अपने फील्डिंग और कैचिंग का अभ्यास किया ताकि पाकिस्तान के खिलाफ जो गलती हुई उसे अगले मुकाबलों में सुधारा जा सके। बता दें, नीदरलैंड के खिलाफ टीम इंडिया इस वर्ल्ड कप का दूसरा मुकाबला खेलेगी और इस मुकाबले को जीतकर भारत सेमीफाइनल में क्वालिफाई करने के लिए अच्छी स्थिति में भी पहुंच जाएगी। ऐसे में दोस्तों, आपके हिसाब से अगले मुकाबले में कौन सा खिलाड़ी टीम इंडिया के लिए बेहतरीन प्रदर्शन करता हुआ नजर आएगा? हमें अपनी राय नीचे कमेंट में जरूर बताइए और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। वीडियो अच्छी हो तो इसे लाइक जरूर करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें।